हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है health care hub चैनल पर। आज हम वीडियो पर ये बात करते हैं कि PCOD और PCOS में क्या अंतर है। PCOD या PCOS एक ऐसी स्थिति है जो महिलाओं के अंडाशय को प्रभावित करती है। प्रजनन अंग जो प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन हार्मोन का उत्पादन करते हैं, जो मासिक धर्म चक्र को विनियमित करने में मदद करते हैं, और एंड्रोजन नामक हार्मोन रिलैक्सिन और पुरुष हार्मोन को कम मात्रा में उत्पन्न करते हैं। और दुनिया में लगभग 10 प्रतिशत महिलाएँ पीसीओडी से पीड़ित हैं। पीसीओडी की तुलना में पीसीओएस वाली महिलाएँ सामान्य से अधिक मात्रा में पुरुष हार्मोन का उत्पादन करती हैं। यह हार्मोन असंतुलन उन्हें मासिक धर्म को छोड़ देता है और उनके लिए गर्भवती होने में कठिनाई होती है। अप्रत्याशित हार्मोनल व्यवहार के अलावा यह स्थिति ट्रिगर कर सकती है, जैसे मधुमेह, बांझपन, मुहासा या अत्यधिक बाल विकास। यह एक काफ़ी सामान्य विकार है, लेकिन इसका कोई सटीक इलाज नहीं है। कुछ महिलाएँ भ्रमित हो सकती हैं कि पीसीओडी और पीसीओएस एक जैसे हैं या एक दूसरे से अलग। दोनों चिकित्सकीय स्थितियाँ महिलाओं में उनकी प्रजनन आयु 12 से इक्यावन वर्ष के बीच के दौरान अंडाशय और हार्मोनल असंतुलन से जुड़ी होती है और समान लक्षणों को दर्शाती है। यहाँ पीसीओडी और पीसीओएस के बीच अंतर पता होना ज़रूरी है, तो हम इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं, पीसीओडी एक ऐसी स्थिति है जिसमें अंडाशय कई अपरिपक्व या आंशिक रूप से परिपक्व अंडे का उत्पादन करते हैं। यह खराब जीवन शैली, मोटापा, तनाव और हार्मोनल असंतुलन के कारण होता है। और वहीं पीसीओएस एक चयापचय संबंधी विकार है और पीसीओडी के अधिक गंभीर रूप से एनोवुलेशन हो सकता है, जहां अंडाशय अंडे छोड़ना बंद कर देते हैं। पीसीओडी महिलाओं में प्रजनन क्षमता को प्रभावित नहीं करता है। इस स्थिति में महिला अभी भी ओवुलेट कर सकती है और थोड़ी सी मदद से गर्भवती हो सकती है और कुछ दवाओं से गर्भावस्था पूरी हो सकती है। पीसीओडी की कोई गंभीर जटिलता नहीं है। वहीं पीसीओएस की बात करें तो पीसीओएस महिलाओं में प्रजनन क्षमता को गंभीर रूप से प्रभावित करता है। पीसीओएस के कारण महिला नियमित रूप से ओ ओव्यूलेट नहीं कर पाती, जिससे उनका गर्भवती होना मुश्किल हो जाता है। यदि गर्भवती हो जाती है तो उनके गर्भ में गर्भपात, समय से पहले जन्म या जटिलताओं का खतरा होता है। पीसीओएस में गंभीर जटिलताएँ होती हैं, जैसे टाइप टू मधुमेह, हृदय रोग, उच्च रक्तचाप और बाद के चरण में एंडोमेट्रियल कैंसर। इस तरह से अगर पीरियड्स स्किप हो गए हैं या अनियमित पीरियड्स हो रहे हैं, मुहासे, पीठ या चेहरे पर बाल उग आए हैं तो स्त्री रोग विशेषज्ञ से सलाह लें और अपनी जांच जरूर करवाएं।